नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिल्ली के अलीपुर में दयाल मार्केट में मौजूद एक पेंट फैक्ट्री में गुरुवार 15 फरवरी को आग लग गई। देर रात तक हादसे में सात लोगों के मारे जाने की खबर थी। शुक्रवार सुबह आठ मृतकों की संख्या 11 हो गई। चार लोग घायल हैं, जिन्हें राजा हरिश्चंद्र अस्पताल में भर्ती कराया गया है। आग लगने की सूचना मिलने पर फायर ब्रिगेड की बाईस गाड़ियाँ मौके पर पहुँची। घटना शाम करीब साढ़े पांच बजे की है। रात नौ बजे आग पर काबू पाया गया। पुलिस ने बताया कि फैक्ट्री में धमाके के बाद आग लगी। आग की लपटें इतनी तेज थी, आसपास के कुछ घरों को भी नुकसान पहुँचा। अधिकारियों का मानना है कि फैक्ट्री में रखे केमिकल की वजह से ब्लास्ट हुआ है। घटना स्थल पर मौजूद एक प्रत्यक्षदर्शी सुमित भारद्वाज ने बताया, घटना गुरुवार शाम करीब साढ़े पांच बजे की है। जैसे ही धमाका हुआ तो लोग बाहर इकट्ठा हुए। हमने बाल्टी से पानी डालकर आग बुझाने की कोशिश की, फिर फायर ब्रिगेड को कॉल किया, लेकिन आग नहीं बुझ रही थी। फायर ब्रिगेड की गाड़ियों ने तीन रास्तों से आग बुझाने की कोशिश की। फैक्ट्री करीब आठ से दस साल पुरानी है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।